Hello student, online classes of class twelfth math का अगला वीडियो एक्सरसाइज 5.1 के कुछ बचे हुए क्वेश्चन हैं जिनको आज हमें सॉल्व करना है, इस वीडियो में ख़त्म करना है और इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज 5.1 ख़त्म होगी। आइए जल्दी से क्वेश्चन नंबर 31 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 था हमारा f x is equal to cos x square. सभी त्रिकोणमितीय फलन सतत होते हैं, इस आधार पर आप डायरेक्ट एक लाइन में लिख सकते हो, अन्यथा आप किसी भी एक बिंदु को मान लेंगे और इस माध्यम से भी आप चीज़ों को सेट कर सकते हो। माना x is equal to a, जहां a is the element of R के लिए सांतत्य परीक्षण करने पर, ठीक है, तो यहाँ पर फलन का मान निकाल लीजिए, क्या हो जाएगा आपका cos a square. Left hand limit right hand limit नहीं लिखानेंगे क्योंकि a से कम मान के लिए भी यही फलन, a से अधिक मान के लिए भी यही फलन है, सीधे एक मान निकालेंगे, एक सीमा निकालेंगे। Limit x tends to a और फलन आपका यहाँ पर f x, limit x tends to a और फलन का मान कितना हो जाएगा कॉस एक्स स्क्वायर। सीमा का अस्तित्व करते ही क्या हो जाएगा कॉस ए स्क्वायर। ठीक है, आप देख रहे हैं कि आपके फलन का मान और सीमा दोनों ही चीजें क्या हैं, इक्वल हैं, अतः दिया गया फलन सभी वास्तविक संख्याओं के लिए क्या है, सतत होगा, क्योंकि a जो है वो सभी वास्तविक संख्याओं का प्रतिनिधित्व कर रहा है और a के लिए चीजें हमारी बराबर आने का मतलब हो गया कि सतत है, अतः सभी वास्तविक संख्याओं के लिए क्या है हमारा दिया गया फलन एफ एक्स क्या है, सतत है। इसको एक लाइन लास्ट में आप लिखकर अपना आंसर दे देंगे कि दिया गया फलन सभी वास्तविक संख्याओं a is the element of R के लिए सतत है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 32 पर आते हैं, नोट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 32 है हमारा f x is equal to दिया गया है मॉड कॉस एक्स। ठीक है, सभी मापांक फलन, आप ऐसा बोल सकते हो कि सभी मापांक फलन जो है वो सतत होते हैं और मापांक के अंदर दिया जाने वाला फलन एक त्रिकोणमितीय फलन है, अतः दोनों का जो ज्वाइंट फंक्शन है वो क्या है आपका, सतत होगा। आई बात समझ में? क्योंकि हमने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि अगर एफ फलन सतत है और कोई जी फलन सतत है तो दोनों का कॉम्बिनेशन जो होता है ये भी क्या होगा आपका, सतत होगा। ठीक है, दो सतत फलनों का संयोजन फलन भी क्या होता है, सतत होता है। फिलहाल चलिए इसको ए मानकर ही लगा सकते हो आप, x इक्वल टू कितना, ए मान लेते हैं। ठीक है, जहां ए क्या है आपकी, कोई रियल नंबर है के लिए परीक्षण करने पर, सांतत्य परीक्षण करने पर समझ जाएंगे चीजों को। यहाँ पर फंक्शन ए का वैल्यू निकालिए आप, मॉड कॉस ए हो जाएगा, छोड़ दीजिए इसी पर, मॉड हटाने की कोई जरूरत नहीं है। लिमिट, ए की लिमिट निकालेंगे यहाँ पर क्योंकि मॉड को अभी हटा नहीं रहे हम। X tends to a f x और limit x tends to a cos x, सीमा का अस्तित्व करते ही कितना आ गया, ये भी कॉस ए आ गया। यहाँ पे प्लस माइनस लेने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्टली चीजें आप सरल हो जाएंगी, या एक लाइन में लिखकर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो या फिर इस माध्यम से, क्योंकि यहाँ से भी आपकी क्या आ चुकी है कि limit x tends to a पर आपके फलन एफ एक्स का मान और फलन का मुख्य मान जो है ये दोनों ही बराबर आया है, अतः दिया गया फलन सभी वास्तविक संख्याओं के लिए क्या है, सतत है। क्वेश्चन नंबर ये था थर्टी टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ चलते हैं। थर्टी थ्री क्या है, साइन है और इसके बाद मॉड एक्स दिया गया है। सिंपल सा क्वेश्चन, एकदम सेम टू सेम इसी तरह सॉल्व होगा ये भी, ठीक है। Question number thirty three, f x is equal to दिया गया है साइन मॉड एक्स, ठीक है। इसको देखो लिखने का तरीका क्या होगा, चूंकि अगर लिख करके अगर इसको क्या कर, ये तो है ना, हम्म देखिए इसको क्या है, इसको हम दो फलनों में, हिला तो नहीं, इसको हम दो फलनों में चीज़ों को डिवाइड कर लेते हैं। जैसे एफ एक्स बराबर हमारा पूरा फलन बन गया, ठीक है। यहाँ पर हम ले लेते हैं एफ हो ही गया है, अब क्या लेना होगा आपको, एच लेना होगा एक फलन और एक फलन जी लेना होगा। तो एच एक्स के रूप में आप ले लीजिए साइन एक्स को, ठीक है, और जी एक्स के रूप में ले लीजिए आप मॉड एक्स को, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखोगे माना करके, माना h x is equal to sine x, ठीक है, क्या है, एक त्रिकोणमितीय फलन है। कैसा फलन है, त्रिकोणमितीय फलन है, ठीक है। तो आप लिख दोगे माना h x is equal to sine x, सभी, ये सभी का सिंबल बताया ना, सभी x is the element of R के लिए, आर के लिए सतत होता है। फिर यहां भी ये क्या एक मापांक फलन है, सभी x is the element R के लिए सतत होता है।
ठीक है, मापांक फलन भी सतत होता है और त्रिकोणमितीय फलन भी क्या होता है, सतत होता है। ठीक है, तो इन दोनों फलनों का संयोजन क्या होगा आपका, एच ऑफ जी या जी ऑफ एच, ये बताइए जरा। साइन का और किसका, देखो एक तो साइन का है और एक क्या है आपका, जी का है। ठीक है, तो ये आपका एच ऑफ जी बन जाएगा, दोनों का संयोजन क्या हो जाएगा, एच ऑफ जी ब्रैकेट में एक्स, दो फलनों का संयोजन फॉग और गॉफ जैसे करते थे यहाँ पर। ठीक है, एच ऑफ जी एक्स, ठीक है, तो h of g of x भी क्या होगा, भी सभी x is the element of R के लिए के लिए सतत होगा। ठीक है, इस प्रकार से चीजों को कर दोगे और यहाँ पे आ जाएगा आंसर आपका। ठीक है, आ रही बात समझ में? भाई त्रिकोणमितीय फलन सतत होता है, हमने लिख दिया भाई आपका इसको त्रिकोणमितीय और यहाँ पे बीजगणित, इन दोनों को अलग अलग कर लिया। ये जो बीजगणित वाला था एक मापांक फलन बन गया। मापांक फलन भी हमेशा क्या होता है, सतत होता है सारी वास्तविक संख्याओं के लिए। ठीक है, तो पहले दोनों को अलग अलग बोला हमने कि भाई आपका त्रिकोणमितीय फलन है, ये सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा, ये मापांक फलन है, ये भी सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा, और दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, आप चाहो तो इसको और एक दो लाइन एक्सप्लेन करके लिख सकते थे, क्योंकि फलन एच एक्स तथा जी एक्स दोनों ही सतत फलन है और दो सतत फलनों का संयोजित जो संयोजन फलन होता है एच ऑफ जी, ये भी क्या है आपका, एक सतत फलन होता है। ठीक है, यानी हमने अभी बताया ना कि अगर एच भी आपका सतत है, जी भी सतत है, तो दोनों का जो कंबाइंड फंक्शन है एच ऑफ जी, ये भी क्या होता है आपका, सतत होता है। तो चाहो एक दो लाइन और डिस्क्राइब करके बढ़िया से चीजों को लिख सकते हो, हमने शॉर्ट में चीजों को आपको समझा दिया। ठीक है, बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। ठीक है, या फिर आप x बराबर ए वाला मेथड जो भी हमने दो क्वेश्चनों पर अप्लाई किया उसको भी लगा सकते थे। ए करते देखिए यहाँ पे क्या आ जाता, साइन मॉड ए हो जाता फलन का मान, फिर से लिमिट में भी सीमा का अस्तित्व करते तब भी साइन मॉड ए हो जाता, वहाँ से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। दो क्वेश्चन हमने ए मानकर बताइए, एक क्वेश्चन इस तरह से भी बता दिया आपका, आपकी मर्जी है, जो मर्जी कहे तो लगाओ अपना। ठीक है, लेकिन समझे रहो कि त्रिकोणमितीय फलन और मापांक फलन दोनों क्या होते हैं, सतत होते हैं। हमने आपको बताया था कौन कौन से फलन सतत होते हैं। त्रिकोणमितीय सतत होगा, मापांक सतत होगा, चरघातांकी सतत होगा, लघुगणकीय सतत होगा, ठीक है, जो बहुपदीय फलन होता है वो सतत होता है। सारी जो लिस्ट आपने नोट कर रखी है उसको रिवाइज करते रहिए माइंड में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर और ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है।
क्या है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है भाई। F x is equal to क्या दे दिया गया है, एक तरफ मॉड एक्स है माइनस दूसरी तरफ भी हमारा मॉड एक्स प्लस वन है, यही है। हाँ, परिभाषित है ना, ये फलन एफ के सभी असतता के बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, ठीक है, सभी। अच्छा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी दो फलन है, कैसे कैसे, ये भी मापांक फलन है, ये भी मापांक फलन है, दोनों ही कैसे फलन है आपके, मापांक फलन है, और दोनों ही क्या होंगे, सभी वास्तविक संख्याओं में सतत होंगे, और दोनों को पहले अलग अलग फलन बना लीजिए जो एक साथ हैं, ठीक है। यहाँ पर माना सेम क्वेश्चन अभी जैसे थर्टी थ्री लगाया ऐसे इसको भी लगाते हैं। एच एक्स क्या मान लेते हैं, मॉड एक्स को मान लेते हैं, तो लिख दे, लिख देते हैं यहाँ पे। देखो जो डिस्क्राइबिंग लाइन अगर आप लिखना चाहते हो तो कैसे लिखोगे, चूंकि एच एक्स या चूंकि फलन एच एक्स, चूंकि फलन एच एक्स बराबर मॉड एक्स एक मापांक फलन है, ठीक है, हम लिखेंगे यहाँ पे फलन h x equal to mod x एक मापांक फलन है, मापांक फलन है जो सभी x is the element of R के लिए सतत होगा, ठीक है। अगली लाइन में पुनः माना g x is equal to mod x plus one जो एक मापांक फलन है, ठीक है, अतः यह भी सभी x is the element of R के लिए सतत होगा।
ठीक है, चूंकि फलन एच एक्स तथा जी एक्स सतत हैं, अतः इन फल इन सतत इन सतत फलनों का संयोजन संयोजन क्या हो जाएगा, एच ऑफ जी, संयोजन एच ऑफ जी भी सभी, ऐसे लिख देते हैं यहाँ पर, इन सतत फलनों का संयोजन, उसको जरा डिस्क्राइब करके लिख देते हैं कि एच ऑफ जी एक्स का मतलब हो गया यहाँ पर क्या, मॉड एक्स माइनस कितना, एक्स प्लस वन, ठीक है। ठीक है, ऐसे लिख दो या फिर ऐसे ज़्यादा बेटर पड़ेगा, इसको एच ऑफ जी मत बनाओ, या फिर ऐसे लिख दो कि भाई एच एक्स क्या है हमारा, एच एक्स है मॉड एक्स और जी एक्स क्या है, ये है इन सतत फलनों। चलिए इसको समझ जाएंगे। इसको ऐसा लिख देते हैं हम कि मॉड एक्स माइनस कितना, इसको लिखना है हमें तो यहाँ पे लिख देंगे हम f x is equal to h x minus कितना जी एक्स, और अगली लाइन बराबर मॉड एक्स माइनस कितना मॉड एक्स प्लस वन भी सभी x is the element of R के लिए सतत होगा। ठीक है, हो गया आपका आंसर, खत्म हो गई आपकी एक्सरसाइज 5.1। चीजों को समझ गए। यहाँ पर दो पद थे, दोनों पद को हमने अलग-अलग फलन बना लिया, पहले वाले को बना लिया एच एक्स, दूसरे वाले को बना लिया जी एक्स। पहला वाला जो फलन बनाया हमने एच एक्स, ये एक मापांक फलन था और इसके बारे में हमने डिस्क्राइब कर दिया कि भैया चूंकि फलन एच एक्स जो बराबर मॉड एक्स है एक मापांक फलन है जो सभी x is the element R के लिए सतत होगा। ठीक है, पुनः माना जी एक्स इक्वल टू आपका दूसरा पद जो था मॉड एक्स प्लस वन, जो एक मापांक फलन है ठीक है, अतः यह भी सभी x is the element of के लिए क्या होगा, सतत होगा। आई बात समझ में? फिर से दो फलनों का संयोजन जो होता है वो क्या होता है, सतत होता है। तो यहाँ पर ये भी सतत है और ये भी सतत है। तो सीधे यहाँ देखिए आप, एफ एक्स इक्वल टू कितना, h x minus g x बन रहा है। ये क्या है, इनका संयोजन। संयोजन का मतलब ये नहीं कि हमेशा आप एच ऑफ जी या जी ऑफ एच को ही संयोजन समझो, ये भी क्या है, दो फलनों का संयोजन ही तो है। ठीक है, यहाँ पर ऋण चिन्ह द्वारा इनको संयोजित किया जा रहा है, तो इनका संयोजन भी क्या होगा आपका, सतत फलन होगा। ठीक है, तो f x equal to h x minus g x, ये क्या है, इन सतत फलनों का क्या है, संयोजन फलन है। अतः इन सतत फलनों का संयोजन फलन, संयोजन फलन f x is equal to h x minus g x. ठीक है, अर्थात एच एक्स की वैल्यू मॉड एक्स और जी एक्स की value mod x plus one भी क्या होगा, सभी x is the element R के लिए सतत होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपकी क्वेश्चन नंबर 34 के साथ एक्सरसाइज 5.1, जिस पूरे एक्सरसाइज में हमें कॉन्टिन्यूटी के बारे में चीजों को बताया गया, उसके सारे क्वेश्चन हमने नॉर्मल क्वेश्चन, बड़े से बड़े क्वेश्चन को सॉल्व किया और मैं पूरी उम्मीद है चीजें आपको प्रॉपर समझ में आई हैं। इसके बाद भी जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप डाउट्स अपने पूछ सकते हैं। ठीक है, तो अगले वीडियोज में हम स्टार्ट करते हैं अपने अवकलन। ठीक है, ओके।